महाराष्ट्र की राजनीति इन दिनों नए नए उफान ले रही है। जहां एक और प्रदेश में ये चर्चा है कि शिंदे सरकार जल्द ही मंत्रिमंडल में फेरबदल करने वाली है, वहीं इस बात को लेकर भी चर्चा गर्म है कि प्रदेश में शिंदे की सरकार रहेगी या जाएगी। इन तमाम चर्चाओं के बीच एक बात और निकलकर सामने आ रही है कि एक दिन पहले राज्य के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख राज ठाकरे से मुलाकात की थी। इस मुलाकात को लेकर अटकलों का बाजार काफी गर्म है। इसी बीच राज ठाकरे के बाद फडणवीस ने एकनाथ शिंदे के साथ भी आधी रात को मीटिंग की, जो प्रदेश में चर्चा का केंद्र बन गया है। इस मुलाकात की वजह से एक बार फिर मंत्रिमंडल विस्तार की चर्चा शुरू हो गई है। ये भी कहा जा रहा है कि राज ठाकरे की पार्टी मनसे को गठबंधन में लेने के विषय पर भी चर्चा हुई है। सूत्रों की माने तो सीएम के सरकारी निवास स्थान वर्षा बंगले पर हुई इस मुलाकात में समविचारी दलों को गठबंधन में शामिल करने पर भी चर्चा हुई है। माना जा रहा है कि ये मुलाकात इसी वजह से हुई है। आने वाले दिनों में बीएमसी के चुनाव होने हैं। ये चुनाव बीजेपी और उद्धव ठाकरे के लिए प्रतिष्ठा का प्रश्न बना हुआ है। बीजेपी ने बीएमसी चुनाव की जिम्मेदारी मुंबई अध्यक्ष और पूर्व मंत्री आशीष शेलार को सौंपी है। बीएमसी चुनाव में पिछली बार बीजेपी ने आशीष शेलार की अगुवाई में बेहतरीन प्रदर्शन किया था। Desk report, Mumbai Mahanagar.